है थेंक आदे ब्रदर्स नवाइज नाव एल्लो फ्रेंड्स विल्कम टूर प्लो का चैनल व्लॉगर सत्यम गुपता तो आज का जो मारा टॉपिक रहने वोला फ्रेंड्स हो रहने विला बजाज पल्सर टूट्वेंटी ए बेसिक्स मॉडल के मेंटेन्स को लेकर तो आप लोगा काफी सारा कमेंट्स आरा था वियाज में बीडियो के मेंटेनेंस को लेकर तो आज मैं वीटियो लेकर आ ग्या हो थो फ्रेंड्स अगर देखा जाती यह काफी इपूटेंण थापig हो जाता है क्योंकि वेचैन्स पहले आपके लिए यह जानना जरूरी है कि में आपको maintenance क्या क्या आएंगे तो friends आज total जो हम बात करने वाले वो तीन topics पर बात करेंगे सबसे पहला जो topic रहेगा friends हो रहेगा pricing को लेकर तो friends इसमें मैं on road और exorum दोनों ही price बताऊंगा दूसरा जो topic मैलेज को मिलता है तो मैं हाइवे और सिटी दोनों का मैलेज आपको बताऊंगा और जो थर्ड टॉपिक रहेगा friends हो रहने वाला है बाइक का servicing और maintenance को लेकर कि आपको servicing और maintenance में कितना costing आ जाता है बाइक में तो friends चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है एक सोरूम 1,19,789 रुपिस और friends बात करते हैं on road price का तो on road is bike का price आपको 144,000 के अप्रॉक्स में देखने को मिल जाएगा आपके रहे में friends थोलोग सा price में difference आ सकता है क्योंकि वहाँ पे जो आटी और insurance charges होते है वो थोलोग different होते हैं बट friends आपको on road में approximately यही price देखने को मिलेगा तो friends बात करते है pricing की तो pricing आपको इसका काफी अच्छा देखने को मिल जाता है तो आपके इसमें 200cc का engine देखने को मिल जाता है और power भी friends अगर देखा जाए तो 24.5bhp का आपको power यह bike offer करती है और friends अब तो यह bike आपको BS6 में आने के बाद यह fuel injection में भी आ गई है तो bike बहुत अच्छी हो गई है friends और बात करते हैं friends इसकी looks की तो आपको looks भी इसका काफी अच्छा देखने को मिल जाता है बहुत सारे लोगs friends बोलते हैं कि बजाज ने अपनी bikes में अपडेट नहीं किया है तो friends अपडेट नहीं किया वो बात तो सही है बट अगर बात करते हैं इसकी looks की तो कुछ-कुछ bikes friends ऐसी होती है कि मतलब उसका looks इतना अच्छा बन जाता है इतना perfect हो जाता है कि उसके design को change करने में हो सकता है उसका design खराब हो सकता है इसलिए friends बजाज ने especially इस bike का design में कोई change नहीं किया और personally friends अगर देखा जा तो मुझ इसका mileage को लेकर तो friends आपको जिसका city में mileage देखने को मिलेगा वो आपको 35-40 का mileage easily देखने को मिल जाएगा तो friends बात करते है राइडिंग style पर भी फ्रेंट जो mileage होता है वो डिपेंड करता है सबसे major thing होता है जो mileage में होता है riding style अगर आप ज्यादा rough riding करेंगे तो हो सकता है यह bike आपको 25 का mileage दे 28 का mileage दे 30 का mileage बट अगर आप अच्छे से drive करते हैं तो आपको इसमें easily 35-40 का mileage आपको यह achieve कर देगी यह bike और friends बात करते है highways की कि आपको highways पर क्या mileage मिलेगा तो highways पर आपको 40-45 का mileage यह easily देदेगी बेस 6 model में क्योंकि friends बाइक फ्यूल इंजेक्शन में आ गई है तो फ्यूल इंजेक्शन में थोड़ा जो इसका mileage आपको पहले से increase देखने को मिलेगा as compared to BS4 के comparison में तो यह काफी अच्छा बात हो जाता है friends तो अगर आप इसे important topic रहता है friends हमारा वो रहने वाला इसके maintenance और servicing को लेकर तो friends बजाज जो recommend करती है वो recommend करती है कि 3500 km पर अपनी बाइक की servicing कराने के लिए but friends अगर आप चाहें तो 4000-4500 km तक भी आप इसकी servicing करा सकते है easily but friends 4500 km से जादा नहीं होने दीजेगा क्योंकि उसके बाद जो इंज पर effect पड़ सकता है तो आपको max to max मतलब 4500 km के interval पर आपको अपनी बाइक की servicing करा लेना चाहिए तो friends बात करते हैं company इसमें आपको total 3 free servicing देती है तो आज मैं आपको free servicing और paid servicing दोनों के बारे में बताने वाला हूं तो free servicing का अगर बात करते हैं तो friends free servicing में जो आपका costing पड़ेगा वो आपको 800 to 1000 रुपीज के प्रॉक्स में आपको पड़ जाएगा तो इसमें आपको ज़्यादा servicing देखने को charges नहीं मिलेगा क्योंकि जो free servicing होती है उसमें आपका service charge नहीं लगता है तो friends जो आपको engine oil का charges होता है बस वहीं लगता है major आपका वैसा कोई इसमें charges नहीं लगता है तो free servicing में आपको ज़्यादा maintenance में खर्च नहीं करना पड़ेगा तो friends बात करते हैं paid servicing की तो paid servicing में आपको 1400 to 1600 रुपीज का आपको expense देखने को मिल सकता है तो friends अगर आप अपनी bike का maintenance अच्छे से करते हैं तो paid servicing में भी आपको ज़्यादा expense देखने को नहीं मिलता है अगर आपके disc pads बगर अगर ज़्यादा जल्दी गिशते नहीं है अगर आप अच्छे से driving करते हैं तो friends आपको उसमें भी expense देखने को नहीं मिलता है अगर आपके dispats यह सब अगर अगर मतलब जैसे time to time interval पर अगर गिस जाते हैं तो फिर friends आपके 2000 रुपी स्टेक expense में जा सकते हैं इस bike के तो friends अगर देखा जाए तो यह काफी low maintenance bike है और जैसा कि आप जानते है friends बजाज का जो parts है वो आपको easily market में available भी हो जाता है और देखा जाए तो काफी cheap भी आपको देखने को मिलता है तो अगर 200cc की bike के हिसाब से अगर maintenance देखा जाए इस bike का तो आपको काफी कम day maintenance देखने को मिल जाता है अगर आप segment में देखते हैं तो one of the सबसे low maintenance वाली bike ही आपको देखने को मिल जाएगी तो यह रहाँ friends इस bike के maintenance को लेकर full details तो friends मैंने इसका एक और वीडियो बना रखाया उसमें मैंने बताया 10 reasons to buy Pulsar 220 FBA6 model तो friends अगर आपको इस bike के बारे में जितनी भी queries थी वो दूर हो गई हो अगर फिर भी अगर आपकी कुछ query रह जाती है तो आप एक बर उस वीडियो को देख ले कर दो